आओ सत्संग में चलते हैं। एक मित्र ने पूछा है, Oshodhara में आरती चिकित्सा को प्रोत्साहित किया जाता है, जबकि ओशो के कुछ पुराने सन्यासी इसका पुरजोर विरोध कर रहे हैं। कृपया इस पर प्रकाश डालें। आरती चिकित्सा भारत की प्राचीन चिकित्सा पद्धति है और ये भारत की संस्कृति भी है। धीरे धीरे इसका जो चिकित्सकीय प्रभाव है उससे लोग अनभिज्ञ हो गए, लेकिन फिर भी संस्कृति के हिस्से के रूप में आरती चिकित्सा आज भी प्रचलित है। जब भी कोई मेहमान हमारा आता है, हम आरती करके उसका स्वागत करते हैं। उसके पीछे भी कहीं न कहीं आरती चिकित्सा कारण है, क्योंकि जब मेहमान कभी बाहर से आता है तो पता नहीं उसके आभा मंडल में कितनी टूट फूट है, कहाँ कहाँ से नकारात्मक ऊर्जा को लेकर के आया है। अपना भी कोई परिवार का व्यक्ति कोई बाहर गया है फिर आता है तो उसकी आरती उतारते हैं, फिर घर में ले जाते हैं। आज से 40-50 साल पहले मैंने देखा था कि बंगाल के तो हर घर में रोज़ शाम को आरती हुआ करती थी। धीरे धीरे कर्मकांड समझ करके इसको छोड़ दिया गया, लेकिन Oshodhara में फिर से वैज्ञानिक आधार देकर के आरती चिकित्सा हमने शुरू किया है। आरती चिकित्सा का कुल जो प्रभाव है वो आभा मंडल पर होता है। आभा मंडल में आए दिन टूट फूट होती रहती है। जैसे तुम बीमार हो या किसी कारण से मानसिक अवसाद में हो या किसी ने कुछ तुम्हारे अमंगल की भावना कर दी है और कभी कभी आशंका कर दी है। जैसे माँ है, अगर अपने बच्चे के प्रति आशंकित हो जाती है कहीं मेरा बच्चा बीमार न पड़ जाए, तो बीमार पड़ जाता है, क्योंकि तुम्हारे थॉट प्रोसेस जो है, जो तुम्हारे भाव हैं, तुम्हारे जो विचार हैं, इसका भी असर पड़ता रहता है। इसलिए तुमने देखा होगा गाँव में या शहरों में भी कई जगह जब कोई बच्चा बीमार पड़ता है तो नज़र उतारा जाता है। ऐसे कोई व्यक्ति भी कभी कभी बार बार बीमार पड़ रहा है तो लोग नज़र उतारने के लिए लाल मिर्च, फिटकरी, क्रिस्टल्स आदि का प्रयोग करते हैं, नमक का प्रयोग करते हैं। तो उसमें भी कुछ सच्चाई है, क्योंकि इन सब से जो सल्फर, गंधक का भी प्रयोग करते हैं, रेकी में करते हैं, क्रिस्टल का करते हैं, तो उसको आभा मंडल में जो अशुद्धि आ गई है, जो टूट फूट आ गई है, तो उसको आरती चिकित्सा के द्वारा आभा मंडल को शुद्ध किया जाता है। जैसे मैंने बताया लाल मिर्च है, फिटकरी है, सेंधा नमक है, सल्फर है। लेकिन सबसे ज़्यादा पावरफुल टूल है आरती चिकित्सा। जब इसको करते हो तो आभा मंडल में जो भी टूट फूट है, नकारात्मक भावों के कारण, विचारों के कारण, हेल्थ रीजन्स के कारण, मानसिक स्थिति के कारण, वो आभा मंडल पूरी तरह दुरुस्त हो जाता है, शुद्ध हो जाता है और फिर तुम मानसिक रूप से स्वस्थ होते हो, फिर शारीरिक रूप से स्वस्थ हो जाते हो। अगर प्रतिदिन कोई 2 बार आरती चिकित्सा करे, सुबह और शाम, भारतवर्ष में व्यवस्था थी कि संध्या में और 2 बार संध्या, संध्या का मतलब हुआ रात और दिन का जब संगम होता है या दिन या रात का जब संगम होता है तो उस समय आरती करने का प्रावधान था। तो यहाँ पर शिव दरबार होता है जिसमें आरती चिकित्सा की विधि समझाई जाती है और ये प्रोत्साहित किया जाता है कि घर पर जाकर अपने आरती चिकित्सा करो, अपने परिवार के सदस्यों की करो और भारत की इस प्राचीन चिकित्सा पद्धति को जन जन तक पहुंचाने का आंदोलन भी Oshodhara ने शुरू किया है और इसके बड़े लाभ हो रहे हैं। मैं स्वयं प्रतिदिन 2 बार अपनी आरती चिकित्सा करता हूँ। किसी दिन हो सकता है एक आध बार छूट जाए, लेकिन ये नहीं होता कि कोई ऐसा दिन हो जब स्वयं आरती चिकित्सा मैं नहीं करता हूँ। और इसके लाभ मैंने देखे हैं, कई वर्षों तक मैंने इसका पहले प्रयोग किया है, उसके बाद इसको यहाँ इंट्रोड्यूस किया गया है। ऐसे ही मैंने कहा कि जैसे भारत की संस्कृति है, हम अपने बड़ों की आरती उतारते हैं, देवी देवताओं की आरती उतारते हैं, कोई मेहमान आता है उसकी आरती उतारते हैं। इसको धर्म से नहीं जोड़ा जाना चाहिए, इसको हिंदू धर्म से या किसी विशेष संप्रदाय से जोड़कर देखने की ज़रूरत नहीं है। हर धर्म में कुछ न कुछ वैज्ञानिक का ये विधियाँ होती हैं, हमको उसको अपना लेना चाहिए। अब ये नहीं सोचना चाहिए कि ये हिंदू धर्म में ये विधि अपनाई गई है तो हम कहीं कट्टर हिंदू न माने जाएं कि हम इस्लाम में कोई चीज़ आजमाई, जैसे कव्वाली है, सूफ़ी करते हैं। अब हम सोच लें कि नहीं, चूँकि कव्वाली सूफ़ियों की बात है तो हम अगर कव्वाली करने लगेंगे तो हम भी सूफ़ी हो जाएंगे। ऐसे ही ईसाइयों में सेवा की जाती है, अगर तुम ये बात सोचने लगो कि हम भी सेवा करेंगे तो हम भी ईसाई मिशनरी हो जाएंगे, तो ये ऐसी सोच बड़ी संकीर्ण सोच है और हमको इन सारे संकीर्ण सोचों से ऊपर उठना है। और ये प्रश्न है, मैं समझ सकता हूँ कि एक अभी गुरु पूर्णिमा को बिलासपुर में काफ़ी उत्सव के साथ ओशो की सदगुरु त्रिभुवन की आरती उतारी गई और उसको जब सोशल मीडिया में डाला गया तो ओशो के पुराने सन्यासियों ने खूब पुरजोर विरोध करना शुरू किया। उन्होंने कहा कि शुरू में पूना में ओशो के आश्रम में आरती हुआ करती थी, बाद में ओशो ने बंद कर दिया, लेकिन फिर Oshodhara वालों ने इसको शुरू कर दिया। तो उनको मैं बताना चाहता हूँ कि osho आरती का स्वागत करते थे, आरती के महत्ता को जानते थे, आरती के विज्ञान को जानते थे, और इसलिए पूना आश्रम उन्होंने आरंभ में शुरू किया था। लेकिन तुम सबको शायद पता है कि बाद में ओशो को एलर्जी विकसित हो गई धुएं की गंध से और खुशबू से भी उनको एलर्जी हो गई थी। इसलिए हम लोग जब पूना जाते थे तो कोई इत्र न लगाया हुआ हो या किसी के कपड़े से कोई भी गंध ना आ रही हो, तो इसके लिए दो लोग होते थे जो सूंघते थे कपड़ों को कि कोई गंध तो नहीं आ रही है, ताकि जब हम जाके बैठते हैं वहाँ प्रवचन में सामने, तो ओशो को एलर्जी थी, तो इसलिए ऐसा किया जाता था। तो इसलिए पूना में जो आरती बंद कराई गई उसका कारण ये नहीं था कि osho aarti के बाद में विरोध में हो गए और पहले समर्थन में थे, बल्कि आरती में जो धुआं निकलता था उससे उनको समस्या थी, इसलिए उनको बंद करा दिया। एक बात लेकिन और कहना चाहता हूँ कि मान लो ओशो के यहाँ नहीं भी आरती चिकित्सा हो रही थी, तो एक हमारे मित्र ने बड़ा अच्छा जवाब दिया है Twitter पर, मैं देख रहा था। उन्होंने कहा कि ओशो ने तो दारू पीने की बात नहीं कही थी, तो तुम क्यों पी रहे हो? ये उस समय ओशो ने मुर्गा की टांग खींचने की बात तो नहीं की थी, तो मुर्गा क्यों खा रहे हो? ओशो तो कभी मुर्गा खाए नहीं, ओशो ने कभी दारू पी नहीं, बल्कि कोई दारू पी करके ओशो के सामने ऊर्जा दर्शन में जाता था या नॉन वेज खा करके जाता था तो उनकी उल्टी आनी शुरू होती थी। लेकिन ऐसे सदगुरु के जो शिष्य हैं, जब दारू पीते हैं या मुर्गा की टांग खींचते हैं तो ये मन में नहीं उठता उनके कि ओशो तो मुर्गा की टांग नहीं खींच रहे थे, ओशो तो नॉन वेज नहीं खा रहे थे, ओशो तो दारू नहीं पी रहे थे, हम क्यों पी रहे हैं? लेकिन अगर आरती चिकित्सा Oshodhara में होती है तो बड़ा जल्दी सवाल उठ जाता है कि ओशो के यहाँ तो आरती नहीं होती थी, फिर यहाँ इन लोगों ने क्यों शुरू किया, ये ओशो से हट करके चल रहे हैं, ये ओशो के मार्ग से भटक गए हैं। ये तमाम बातें भी सोशल मीडिया में देखने को आ रही हैं। जब तुम दारू पीते हो तो ये क्यों नहीं कहते हो कि ओशो के मार्ग से भटक गए हो? तुम जब नॉन वेजिटेरियन होटल में बैठ करके खा रहे हो तो तुम ये सवाल क्यों नहीं उठाते हो कि ओशो के मार्ग से तुम भटक गए हो? अगर कोई ऐसी अच्छी चीज़ जो ओशो आश्रम में नहीं होती थी और वो अगर हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो उसमें ऐसी क्या बात होगी जिसका इतना विरोध किया जाए? कह रहे हैं कि एक नया संप्रदाय शुरू हो गया है, ये हिंदूकरण हो रहा है ओशो का। अब देख रहे हो, इन मूढ़ों की बातें देख रहे हो। वो कह रहे हैं, किसने, हमारे मित्र ने पूछा कि भाई ये ओशो के मार्ग से भटकने वाली बात कैसे हो गई अगर आरती चिकित्सा कर रहे हैं? तो एक बड़े वरिष्ठ आचार्य हैं, ओशो का शिविर लगाते हैं।
उन्होंने कहा कि ओशो ने केवल ध्यान तक की बात की थी, बाकी सारी चीज़ें तो ओशो के बाहर है। अब ये देख रहे हो, ओशो जैसी शख्सियत को केवल ध्यान की विधियों तक सीमित कर देना कुछ ऐसा ही है कि जैसे बुद्ध को विपश्यना तक सीमित कर दिया जाए। बुद्ध का ज्ञान अथाह है और उनको विपश्यना तक सीमित कर दिया गया। ऐसे ओशो तमाम संतों की तमाम दृष्टि को एक जगह लाने का श्रेय अगर जाता है तो ओशो को जाता है। ओशो के पहले जितने भी संत हुए, बुद्ध हुए, तीर्थंकर हुए, मुनि हुए, संत हुए, सूफी हुए, सबकी बातों पर से, सबके ज्ञान पर से उन्होंने धूल हटाया और फिर से उसको जिंदा किया। इतना अथाह ज्ञान है। और जो चार घाट हैं भारतवर्ष में अध्यात्म के, जिसमें साक्षी है, ध्यान है, Sumiran है, Samadhi है, इन चारों घाटों से कैसे उतरा जाए इसका एक विशाल ज्ञान दिया। जैसे साक्षी के प्रस्तोता, मुख्य प्रस्तोता भगवान कृष्ण हुए गीता में, जिन्होंने साक्षी की व्याख्या की। Samadhi के मुख्य प्रस्तोता पतंजलि हुए। ऐसे ही ध्यान के मुख्य प्रस्तोता गौतम बुद्ध हुए। वैसे भगवान महावीर इत्यादि कई उस धारा में है। ऐसे ही Sumiran के मुख्य प्रस्तोता गुरु गोरखनाथ हैं। लेकिन तमाम संत मत, कबीर, दादू, दरिया, रैदास, ये सब के सब, मीरा, सहजो, दया, ये सब के सब Sumiran की धारा से हैं। ये चारों घाटों का उन्होंने ऐसा कहो कि पुराने घाटें जैसे टूट फूट जाते हैं, फिर से नए घाट संगमरमर के बनाए जाते हैं, तो ऐसे अध्यात्म के सरोवर के चारों घाटों को जो भी टूट फूट हुई थी, ओशो ने नवीनीकरण किया और सुंदर सुंदर घाट बनाए। ओशो ने कि एक प्रवचन माला है, बहुत रहे हैं घाट, उसमें बड़ी सुंदर ढंग से उन्होंने प्रस्तुति दी है। तो इतना विराट ज्ञान है, और ओशो के इस विराट ज्ञान पर और वो ज्ञान, ये जो अध्यात्म ज्ञान है उसका विज्ञान उन्होंने दिया, जिसके आधार पर Oshodhara में 14 Samadhi, 14 Sumiran, 28 तल के कार्यक्रम बनाए गए हैं। और इसके अतिरिक्त 21 से ज़्यादा 24 करीब प्रज्ञा तल के कार्यक्रम, प्रज्ञा कार्यक्रम बनाए गए हैं। इतना विराट ज्ञान है। अब उनके इस विराट ज्ञान को उन ध्यान विधियों तक सीमित कर देना जिसके लिए ओशो खुद कहते हैं कि ये ध्यान है ही नहीं। Meditation first and last freedom, ये ध्यान प्रथम और अंतिम मुक्ति में। तब निकाल करके देखो, सक्रिय ध्यान और कुंडली ध्यान की भूमिका में ओशो क्या कहते हैं। पहली ही पंक्ति कहते हैं कि ये ध्यान नहीं है। अब जो खुद वो कह रहे हैं ओशो की ध्यान नहीं है, उसको ही उनकी अंतिम उपलब्धि, एकमात्र उपलब्धि कह करके ओशो को सीमित कर देना, क्या ओशो के साथ ये न्याय करना है या अन्याय करना है?
खुद कह रहे कि ये ध्यान विधि है, ध्यान तक पहुंचने की विधि है। फिर उन्होंने उदाहरण दिया है, उन्होंने कहा है कि जैसे एक गायक है, गाने के पहले अपना सुर और ताल मिलाता है, ऐसे ये विधियां सुर ताल मिलाने की ये संगीत नहीं है। असली संगीत तो उसके बाद शुरू होता है। ऐसे ही ओशो कहते हैं कि असली ध्यान तो इन विधियों के पार है, जो तुम जीवित सदगुरु से समझ सकते हो। बार बार कह रहे हैं, लेकिन हम ऐसे लोग हैं, ऐसे मूढ़ लोग हैं, सुनते नहीं वो क्या कर रहे हैं, गुनते नहीं वो क्या कर रहे हैं, समझते नहीं वो क्या कर रहे हैं, और अपने ढंग से कुछ न कुछ अपनी व्याख्या करने लगते हैं। ओशो खुद चरणदास की व्याख्या करते हुए नहीं सांझ नहीं भोर में ओशो एक चरणदास की दो पंक्तियाँ बड़ी सुंदर है, गुरु कहे सो कीजिए, करे सो कीजिए नहीं। जो सतगुरु कहता है वो करो, जो करता है वो मत करो। चरणदास की सीखिया रख लीजिए उर माही। चरणदास कहते हैं कि ये सीख जो अपने हृदय में धारण कर लो। लेकिन लोग उल्टा करते हैं, गुरु जो कहता है वो तो नहीं करते हैं, जो कहता है वो नहीं करते, जो करता है वो करने लगते हैं। क्या करता है? अब ओशो दाढ़ी बढ़ा रहे हैं, केश बढ़ा रहे हैं, तो सब लोग केश दाढ़ी बढ़ाएंगे। ओशो को पुराने सन्यासियों को देखो, सब केश दाढ़ी। मोहम्मद साहब के लोगों को देखो, मोहम्मद साहब का अनुकरण कर रहे हैं, जैसे मोहम्मद साहब दाढ़ी रखते तो वैसा दाढ़ी रखेंगे, जो मान्यता है उनकी। अरे मोहम्मद साहब ने अद्वैत की शिक्षा दी, तौहीद की शिक्षा दी, तुम उसको करो ना। उन्होंने व्यक्ति के रूप में खुदा को तो नहीं माना। हाँ, उन्होंने ये ज़रूर कहा कि जो वो तो कण कण में, ज़र्रे ज़र्रे में खुदा है, लेकिन वह जो ये हुक्म चल रहा है वो कहीं व्यक्ति के रूप में बैठ करके चला रहे। भगवान विष्णु की ओर इशारा है, वो कह रहे कि वो जल में बैठे हुए वहाँ से वो संचालन कर रहे हैं। सनातन धर्म में भी कहते हैं कि त्रिमूर्ति है, भगवान ब्रह्मा है, विष्णु है, महेश है, सृष्टि का संचालन कर रहे हैं। लेकिन वो जिस खुदा की बात कर रहे हैं मोहम्मद, वही तो सनातन धर्म में हम कह रहे हैं, ईशावास्य उपनिषद कर रहा है कि ये सारा जो सृष्टि है, सारा अस्तित्व है, ओम ईशावास्य इदम सर्वम यत् किंचित जगत्यान जगत, ये सारा अस्तित्व ही परमात्मा है। थोड़ा बहुत जो जगत है, आकार है, यह भी परमात्मा है। तो मोहम्मद की बात में जो वही बातें हैं जो सनातन धर्म की बातें हैं, जो ओशो की बातें हैं, लेकिन मुसलमान भाई वो नहीं कर रहे हैं जो मोहम्मद साहब ने कहा। मोहम्मद साहब ने कभी कहा क्या कि जो भी मुसलमान नहीं है वो काफिर है? ये तो नहीं कहा। उन्होंने कहा कुफ्र जो करता है, अन्याय जो करता है, अधर्म जो करता है वो काफिर है। लेकिन अब उन्होंने कहा जो मुसलमान नहीं है वो काफिर है। और ताजुब की बात यह कि 72 फिरके मुसलमानों की है और हर फिरका कहता है बाकी 71 काफिर है। अब देख रहे हो क्या कहते हैं, ओशो ने क्या कहा ओशो के सन्यासी क्या कर रहे हैं, इसका कहीं वही हो रहा है जो कि बाकी धर्मों में हुआ, बाकी परंपराओं में न हुआ। जैसे बुद्ध के लोगों ने कहा कि बुद्ध अंतिम बुद्ध हो गए, 24वें और अंतिम, अब कोई बुद्ध होने वाला नहीं है। ऐसे मोहम्मद साहब के लोग कहते हैं कि वो आखिरी पैगंबर हो गए, आखिरी पैगंबर, 1,24,000 पैगंबर में वो अंतिम पैगंबर हो गए। अब किसने गिनती की है कि 1,24,000, कहीं भूल चूक भी तो हो सकती है, वही अंतिम हो गए। और अंतिम क्यों? क्या परमात्मा गरीब है इतना कि उसका सारा धन चुकता हो गया? क्या मूढ़ता भरी बातें हैं। जब मैं सुनता हूँ विवाद ये लोग करते हैं, लेकिन मुझे यही तब कहता हूँ, है कौन सही है कौन गलत, क्या रखा इस नादानी में, कौड़ी की चिंता करने में हीरा बह जाता पानी में। जब भी शिकवा शिकायत हो जानना तुम ही खलनायक हो। अत प्रेमम शरणम गच्छामि भजो ओशो शरणम गच्छामि। ये बात विवाद से कोई लेना देना नहीं है। हमारे लोग बार बार पूछते हैं कितना पुरजोर विरोध Oshodhara की इस बात का हो रहा है, उस बात का हो रहा है, तो हम क्या करें? मैं कहता हूँ कि वही किया जाना चाहिए जो मूढ़ों के साथ किया जाता है। हाथी चले बाजार, कुत्ता भूखे हजार। तुम मदमस्त हाथी जैसा चलते रहो, अपनी साधना करो, Sumiran करो। इन बात विवाद में क्या रखा है? वो श्रेष्ठ अपने को घोषित करना चाहते हैं कि वे श्रेष्ठ हैं, हम सब निकृष्ट हैं, तो चलो हम हैं, हमें कोई दिक्कत नहीं है। मूढ़ों का रस है प्रभुता में, प्रतिभाशाली झुक जाते हैं। जीवन की ऊर्जा को सज्जन यूं ही लड़कर न कमाते हैं। सीना ताने चलता दुर्जन, नम्रता संत का है लक्षण। नम्रत्वम शरणम गच्छामि, भज ओशो शरणम गच्छामि। Let's follow.